नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel medicine review में। और आज हम बात करेंगे Zyloric tablet के बारे में, जो कि गठिया और यूरिक एसिड को कम करने के लिए काफ़ी अच्छी और जानी मानी टेबलेट है। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी टेबलेट के बारे में जानेंगे कि इस टेबलेट के क्या क्या यूजेज हैं और क्या इस टेबलेट को खाने से कोई Side-effect हो सकते हैं और यूरिक एसिड क्या है और इसकी साल्ट कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस टेबलेट के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही बेल के आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो फ्रेंड्स, बात अगर Zyloric tablet की करें तो इसको जो जीएसके नाम की कंपनी बनाती है, जीएसके आप जानते होंगे ग्लास्को स्मिथ खान नाम की कंपनी बनाती है और इसमें जो है सिंगल कॉन्टेक्ट दिया होता है Allopurinol Allopurinol single content दिया होता है और ये आपको जो है सौ एम जी, तीन सौ एम जी और छः सौ एम जी में मार्केट में आसानी से आपको मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद बात कर लेते हैं इसके यूजेज के बारे में। तो फ्रेंड, इसका उपयोग जो है यूरिक एसिड को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। जब हमारे, जब भी हमारे खून में जो यूरिक एसिड का लेवल जो है कभी कभार जो है बढ़ जाता है तो उससे जो संबंधित बीमारियां होती हैं तो उन सभी को ठीक करने के लिए Zyloric tablet उपयोग में लाई जाती है। यदि किसी व्यक्ति को जो है गॉट हो गया है, जिसे हम जो गठिया कहते हैं वो हो गया है, यह एक प्रकार की बीमारी होती है जो कि हमारे जोड़ों से संबंधित होती है। इससे जो हमारे जोड़ों में काफ़ी सूजन आ जाती है और बहुत ज़्यादा दर्द होता है और ये ज़्यादातर जो हमारे पाँव के अंगूठों में देखी जाती है। इसके अलावा हमारी बॉडी में कहीं भी हो सकती है, यानी ज़्यादातर जो है हमारे पाँव के अंगूठों में भी देखी जाती है। तो उस दर्द और सूजन को कम करने लिए, कम करने के लिए जो Zyloric tablet उपयोग में लाई जाती है। इसे खिलाने से जो है मरीज का बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है और उसका दर्द सूजन कम हो जाती है। जब भी जो है हमारे शरीर में जो यूरिक एसिड की जो है मात्रा बढ़ जाती है तो उससे जो हमारी स्किन में कहीं भी जमा हो सकती है, जिससे कि हमारी स्किन जो है वाइट हो जाती है या वहाँ पर पीलापन हो जाता है। आप जो है स्क्रीन पर देख सकते होंगे, आपको ऐसी सी कंडीशन महसूस होती है। तो उन कंडीशन को जो सही करने के लिए Zyloric tablet जो है उपयोग में लाई जाती है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति को जो किडनी में पथरी हो गई है और इसके जो चारों तरफ जो है यूरिक एसिड जमा हो गया है और जो है उसे जो है उस स्थिति में भी हम Zyloric tablet का उपयोग कर सकते हैं। तो फिर जब भी किसी व्यक्ति के शरीर में जो यूरिक एसिड का लेवल जो है बढ़ जाता है तो उसको ख़त्म करने के लिए Zyloric tablet दी जाती है। तो फ्रेंड्स अब जान लेते हैं कि यूरिक एसिड क्या होता है और क्यों हमारे शरीर में बढ़ जाता है। तो फ्रेंड यूरिक एसिड जो है हमारे शरीर में एक प्रकार का तत्व होता है। ये यूरिक एसिड जो है हमारी यूरिन से लिया जाता है। इस तरह हमारी बॉडी में जो है बैलेंस बना रहता है। जब यूरिन जा रहा है तो जो है या जो यूरिक एसिड जो है अब्जॉर्ब नहीं हो पाता है तो उन कंडीशन में जो है हमारा यूरिक एसिड जो है ब्लड में हमारे बढ़ जाता है, जिस कारण से हमें कई सारी परेशानियां जो हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स अगर किसी को जो ब्लड प्रेशर हाई रहता है या किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा शराब पीता है तो उसमें भी यूरिक एसिड जो है बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। तो फ्रेंड्स अगर इस टेबलेट को जो आपको जो बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना है तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बताया आपको जो उपरोक्त इन सभी में से कोई भी समस्या है तो आप इस टेबलेट का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से अवश्य कर लेते हैं, कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसकी Side-effect के बारे में। तो इसकी Side-effect जो है स्किन रेडनेस, थायराइड लेवल का बढ़ जाना, कमजोरी, छाती में दर्द, सर दर्द, ऐसी कुछ समस्याएं देखने को मिल सकती हैं। अगर ऐसी कोई समस्या दिखाई देती है तो अपने डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं जिससे आपको जो है फर्दर ट्रीटमेंट मिल सके। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो है Zyloric tablet का रिव्यू। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को भी।